हेलो फ्रेंस मेरी डजेस्वार शुब वास्तों में आपका स्वाधत करती हूं काफे वाह हम यह माँते हैं कि हमारे घर में या हमारे वास्तों में जासे संड्राइस हो रहा है वो हमारे घर का इस्ट है यह बास सही तो है कि वो हमारे घर का इस्ट है पर यह पूरी तरीके से सही नहीं है वो पार्टली 39 भी हो सकता है यह पार्टली 37 भी हो सकता है तो हम कैसे जानेंगे कि हमारे घर के exact directions कहां हैं, कहां हमारा north है, कहां हमारा east है, कहां हमारा south है Friends, आज की वीडियो में हम यह जानेंगे कि हम हमारे घर क्या exact directions कैसे find out करें इसके लिए हमें कुछ चीजों की जरग परेगी जैसे हमारे घर का layout यानिकी plan या लक्षा, एक magnetic compass, एक scale और एक pencil सबसे पहले हम हमारे घर का layout लेगे और यह देखेगे कि वह proper square या rectangle में है या नहीं अगर वह proper square या rectangle में नहीं है, तब हम उसके outer walls को joint करके उसे square या rectangle का form देखे Friends, अभी हमें अमारे घर का मध्य यानिकी midpoint find out करना है जिससे ब्रह्मा पॉइंट भी किरते हैं इसके लिए जो हमें square या rectangle के form में layout मिला है उसके opposite points को joint करेंगे और हमें एक intersecting point मिलेगा, यह intersecting point हमारे घर का मध्य है यानिकी midpoint है इसे ब्रह्मा point भी कहते हैं यहां हम practically देखेगे कि हम हमारे घर के directions कैसे ले सकते हैं सबसे पहले हमारे घर के layout को एक square या rectangle का form देगे कुछ इस तरह outer walls को joint करके हमने एक rectangle का यहां form दिया है फिर हम उस rectangle के opposite points कुछ इस तरह यह जो opposite points है इन्हें join करेंगे और फिर हम एक intersecting point यहां पर मिलेगा यह है घर का center यानिकी मध्य इसे ब्रह्मा point भी कहते हैं अब हम यह layout लेकर घर के इसी point पर जाकर इस layout को वहां पर place करतेगे कुछ इसी तरह से place करना है कि bedroom हमारे आगे हो और bathroom जो है वो पीछे अब हम इस layout के center में जाकर एक magnetic compass place करेंगे तो यहां पर अब हमने यह रखा है इस पर यह ऐसे kuch magnetic compass हम रखेंकिंद है यह manual compass है और इस पर यह जो red needle है उसे हमें slowly move करकर not यह जो N लिखा हुआ है उस पर ले आना है कुछ इस तरह से हम एकदम slowly इसे move करके हम इसे नौथ पर ये जो रेड नीडल है उसे इस तरह से ले आएगे एक बार ये रेड नीडल नौथ पर आ गई फिर हम इसे अराम से कुछ इस तरह से फिर यहाँ पर जो एन लिखा वा है वो इस घर का नौथ है अब हम इस घर पर नौथ की मार्किंग कर लेगे इस तरह से हम North की मार्किंग कर लेगे और उसके opposite होगा South इस compass में East और West की मार्किंग है तो हम East की मार्किंग कर लेते हैं और फिर यहां पर हम West की मार्किंग कर लेते हैं इस पर सब डिरेक्शन भी मार्क्ट है तो यह है सब डिरेक्शन भी अब मार्क इस लियाउड पर कर लेते हैं इसे सेंटर में रखिए फिंगर रखिए और फिर हमने यह स्लोडी कुछ इस तरह से हमने नौद इस की मार्किंग कर ली फिर साउध इस की मार्किंग हो गई फिर हम यहां पर साउथ वेस्ट की मार्किंग कर लेते हैं और फिर कुछ इस तरह नौथ वेस्ट की मार्किंग कर लेते हैं अब हमें घर की सारे डिरेक्शिन्स मिल चुके हैं इस तरह से फिर हम एक स्केल लेकर इस जो पॉइंस है उन्हें जॉइन करेगे तो सबसे पहले हम North और South को जोईन करेंगे तो North और South को हमें ऐसे जोईन करना है जो जो लाइन है उसकी North और South की वो Center Point से होकर गुजरेगी वो Pass होगा Center Point से घर की सारे Direction Center Point से ही Pass होगे तो अब हम कुछ इस तरह से Place करते हैं और हम फिर कुछ इस तरह से यह South हुआ यह North हुआ और हमने पर यह एक लाइन करके जोईन करेंगे इसी तरह से हम East और West को भी जोईन कर लेते हैं यह Center से ही Pass होगा कुछ इस तरह से हम यह Center से पास होकर अब हम यह East और West की लाइन को भी हम जोईन कर लेते हैं इस तरह से, बहुत आसानी से, बाकी सब डिरेक्शन्स भी इसी तरह से जोइन होके, तो अब हमें हमारे घर का जो है, वो नौथ, ये हमारे घर का नौथ है, ये घर का साउथ, ये एस्ट, और ये है हमारे घर का वेस्ट, अब हम बाकी सारे सब डिरेक्शन्स भी जोइन कर ले अब हमें सारी स्ब क्म सब है तो हमें हमारी घर का Northern North East East Southeast South South West West और North West मिल चुका है बड़े आसानी से हमें ये से प्रेंग्स आपने जाना कि कितने आसानी से हमने हमरे घर के डिरेक्शन जानी है उतने ही आसानी से आप भी आपके घर के डिरेक्शन जा सकते हैं अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज इसे प्लीज नीचे कमेंट किजे और मेरे चानल को सब्सक्राइब किजी तब तक के लिए शुद्वास्त और हापी लेग्स